हमने पिछली क्लास में फलन एवं संबंध के बारे में अध्ययन किया था। आज हम फलनों का संयोजन के बारे में अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम यह देखेंगे कि फलनों का संयोजन क्या होता है। यहाँ पर तीन समुच्चय दिख रहे हैं आपको चित्र में, ए बी सी। एक फलन एफ जिसका जो कि ए से बी में कार्य करता है और जी फ़ंक्शन है बी से सी के बीच में कार्य करता है। तब एफ और जी का संयोजन को हम जी ओ एफ से निरूपित करते हैं और यह फ़ंक्शन इस तरह से डिफाइंड है कि जी ओ एफ जो है ए से सी के बीच में कार्य करता है, जी ओ एफ एक्स बराबर जी एफ एक्स। अब यहाँ चित्र में देखो कि ए का एक अवयव एक्स लिया, उस पर हमने एक फलन एफ आरोपित किया तो हमको क्या मिला, एफ एक्स, जो किसका अवयव है, बी का। अब एफ एक्स पर हम जी फ़ंक्शन आरोपित करते हैं तो जी एफ एक्स मिलता है, वह सी का अवयव है। यदि हम ए के अवयव एक्स पर डायरेक्ट जी ओ एफ फ़ंक्शन आरोपित करते हैं तो वही अवयव जी एफ एक्स मिलेगा जो कि सी का अवयव है। अब इसे हम एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं कि एक फ़ंक्शन एफ आर से आर में दिया है और जी भी are to are दिया हुआ है और एफ एक्स डिफाइंड है कॉस एक्स और जी एक्स डिफाइन है थ्री एक्स स्क्वायर। हमको जी ओ एफ और एफ ओ जी ज्ञात करना है और दिखाना है कि जी ओ एफ और एफ ओ जी इक्वल नहीं है। तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं। जी ओ एफ एक्स बराबर होता है जी एफ एक्स और जी और एफ एक्स क्या डिफाइन किया हमने, कॉस एक्स, तो एफ एक्स के स्थान पे क्या रख देंगे, कॉस एक्स। अब हमको जी कॉस एक्स को निकालना है तो जी कॉस एक्स जी एक्स होता है थ्री एक्स स्क्वायर, तो जी कॉस एक्स हो जाएगा थ्री कॉस एक्स का होल स्क्वायर, ओके, यानी कितना हो जाएगा थ्री कॉस स्क्वायर एक्स। इसी प्रकार एफ ओ जी एक्स कितना हो जाएगा, F G X, F G X कितना है थ्री एक्स स्क्वायर और एफ थ्री एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा कॉस थ्री एक्स स्क्वायर। और हम यहाँ देखते हैं कि दोनों मान जो हैं बराबर नहीं है, अतः जी ओ एफ और एफ ओ जी बराबर नहीं है। अब हम इस उदाहरण में देखेंगे कि एफ और जी दो फ़ंक्शन एक एक है और हमको ये दिखाना है कि जी ओ एफ भी एक एक है। तो जी ओ एफ एक्स वन बराबर जी ओ एफ एक्स टू लेके चलेंगे। यह क्या है, एक एक के लिए जो हमने नियम बताए थे उसी आधारित है। तो जी एफ एक्स वन बराबर जी एफ एक्स टू। अब चूंकि जी एक एक है इसलिए जी फ़ंक्शन के अंदर जो हमने डोमेन का अवयव लिया है वह बराबर होगा, यानी कि जी हटाने पर एफ एक्स वन बराबर एफ एक्स टू। अब हम चूंकि एफ भी एक एक है इसलिए एक्स वन बराबर एक्स टू, इसका मतलब क्या हो जाएगा जी ओ एफ भी एक एक है। अब हम एक दो फ़ंक्शन ए एफ और जी दोनों ऑन टू दिए हैं और हमको ये दिखाना है कि जी ओ एफ भी ऑन टू है यानी आच्छादक है। तो हम इसके लिए क्या करेंगे, एक सी का अवयव लेके चलेंगे जेड, चूंकि जी भी ऑन टू है इसलिए उसके डोमेन बी में भी एक अवयव जरूर होगा वाई, इस तरह से होगा कि जी वाई बराबर जेड, ठीक है। तो अब हमको बी में एक अवयव मिला वाई, तो अब हम देखते हैं कि एफ भी ऑन टू है तो एफ का जो डोमेन है ए, उसमें भी एक अवयव ज़रूर होगा कि एफ़ एक्स बराबर वाई। तो ऐसा इसका मतलब क्या हो जाएगा, जी ओ एफ़ एक्स पर लगाया तो हमको जी एफ़ एक्स और जी एफ़ एक्स किसके बराबर वाई के और जी वाई किसके बराबर जेड के, तो ऐसा है जी एफ़ जी ओ एफ़ भी ऑन टू होगा। अब हम यहाँ पर व्युत्क्रमणीय फलन के बारे में देखेंगे। डोमेन का एक अवयव एक्स लिया, उस पर हमने एफ आरोपित करते हैं तो क्या मिलता है एफ एक्स। अब इस एफ एक्स पर एक इनवर्स फलन एफ इनवर्स आरोपित करते हैं तो हम वापस एक्स मिल जाता है। तो इसके बारे में हम इसकी जो क्वेश्चंस हैं इसको हम आगे देखते हैं। अब यहाँ पर हमने एक उदाहरण द्वारा एफ इनवर्स फंक्शन निकालना दिखाया है। एक एफ डिफाइन है एन टू वाई, एन क्या है नेचुरल नंबर है, और एफ एक्स क्या डिफाइन किया है फोर एक्स प्लस थ्री, और वाई क्या है फोर एक्स प्लस थ्री जो अवयव हैं उनका समुच्चय वाई है। तो एफ एक्स बराबर फोर एक्स प्लस थ्री, इसको यदि हमने वाई मान लिया और वाई किसका अवयव है रेंज का, तो फोर एक्स प्लस थ्री बराबर वाई, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, ये थ्री को पक्षांतर किया और फोर को भी पक्षांतर किया तो y minus three upon four, तो एफ इनवर्स वाई बराबर कितना हो जाएगा, एफ इनवर्स वाई एक्स के बराबर होता है और एक्स किसके बराबर है y minus three upon four, तो f inverse y equal to y minus three upon four, यह फंक्शन इनवर्स फंक्शन है। अब हमने यहाँ पर तीन फंक्शनों का कंपोजिशन दिखाया है। यहाँ पर देखें एफ एक्स बराबर टू एक्स, जी वाई बराबर four y, three y plus four और एच जेड बराबर साइन जेड। इनका हमने तीनों का सॉल्व किया है यहाँ पर और हमने ये दिखाया है कि H O ji O F बराबर।